हाँ तो दोस्तों, टाटा मोटर्स के Q3 के नंबर्स आ चुके हैं, तो उसी के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे और जानेंगे कि आपको टाटा मोटर्स के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, यहाँ पर अगर हम रेवेन्यू के नंबर की अगर हम बात करें तो पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में 17% से कंपनी का रेवेन्यू का नंबर बढ़ा है और ये नंबर आया है 72,229 करोड़ पे। अब अगर हम यहाँ पे लॉस की बात करेंगे तो अभी कंपनी को 1338 करोड़ का लॉस हुआ है, जबकि पिछले क्वार्टर में कंपनी को 4476 करोड़ का लॉस हुआ था। तो यहाँ पे जो मार्केट की एक्सपेक्टेशन थी लगभग 1100 करोड़ की लॉस की थी, तो वहाँ पर अगर हम देखेंगे तो लगभग 200 से 250 करोड़ का जो लॉस है वो यहाँ पे टाटा मोटर्स का ज़्यादा आया है। तो ये थोड़ा मार्केट को नेगेटिव लग सकता है। अब अगर हम क्वार्टरली बेसिस पे देखेंगे तो जो रेवेन्यू का नंबर है, sorry year on year basis पे, ये क्वार्टरली नहीं है, ईयर ऑन ईयर बेसिस है। तो पिछले साल इसी सेम क्वार्टर के कंपैरिजन में रेवेन्यू का नंबर फोर परसेंटेज से गिरा है और ये नंबर आया है 72,229 करोड़ पे। अब यहाँ पर अगर हम लॉस की बात करेंगे तो अभी कंपनी को 1338 करोड़ का लॉस हुआ है, जबकि पिछले साल इसी सेम क्वार्टर में कंपनी को 3222 करोड़ का प्रॉफिट हुआ था। तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे जो रेवेन्यू का नंबर गिरा है तो यहाँ पे जो सप्लाई चेन में जो प्रॉब्लम हो रही है, जो सेमीकंडक्टर का जो सेमीकंडक्टर का शॉर्टेज हमें देखने को मिला है, तो उसकी वजह से पूरी सप्लाई यहाँ पे टाटा मोटर्स की तरफ से नहीं हुई है। बाकी डिमांड साइड में हमें यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नजर नहीं आती है, क्योंकि बहुत ज़्यादा जो गाड़ियाँ हैं वो इनकी वेटिंग लिस्ट में पड़ी हुई है। तो देखा जाए तो इसी की वजह से ये रेवेन्यू का नंबर गिरा है। तो देखा जाए तो मार्केट के एक्सपेक्टेशन के अराउंड ये लॉस का नंबर है, तो मार्केट थोड़ा नेगेटिव वे में ले सकता है, लेकिन ज़्यादा नेगेटिव वे में नहीं लेगा। तो देखिए, आज टाटा मोटर्स का स्टॉक अराउंड चार परसेंट ऊपर था, तो यानी कि मार्केट को ऐसा लग रहा था कि 1100 करोड़ के नीचे का लॉस का नंबर आएगा, तो हो सकता है कि थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग हमें देखने को मिले। लेकिन देखिए, टाटा मोटर्स पूरी राइट ट्रैक पे हमें नजर आ रहा है, क्योंकि जिस तरीके से वो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का इंडियन मार्केट हो या यूरोपियन मार्केट हो, हर जगह अपना मार्केट शेयर वो गेन कर रहे हैं। और अभी जो सेमीकंडक्टर का प्रॉब्लम है तो उसकी वजह से सप्लाई साइड में प्रॉब्लम है। जैसे जैसे ये प्रॉब्लम रिजॉल्व हो जाएगा तो वहाँ पे कंपनी में पूरी डिमांड कंपनी मीट कर पाएगी और वहाँ पे प्रॉफिटेबल कंपनी हो जाएगी। तो इसीलिए अगर करेक्शन होता है तो डेफिनेटली लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स ने उसे अपॉर्चुनिटी समझ के डेफिनेटली वहाँ पे इन्वेस्ट करना चाहिए। दोस्तों, मैं होप करता हूँ कि टाटा मोटर्स के Q3 के नंबर्स के बारे में आपको सब कुछ पता चल गया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है तो आप कमेंट कीजिए, मैं ज़रूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूँगा। ओके दोस्तों, thank you, have a nice day.